Israel Hamas युद्ध के बीच लाल सागर युद्ध का एक ऐसा फ्रंट बन गया है जिसकी आग पूरे मिडिल ईस्ट को जला रही है। जी हां, भले ही यमन की दूरी Israel से करीब दो हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा हो, लेकिन उसके बावजूद यमन का हूती Israel और अमेरिकी जहाज़ों पर सीधे हमले कर रहा है। हूती ने लाल सागर, बाब अल मंडेब, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, अरब सागर और हिंद महासागर में कई बड़े बड़े हमले किए। यहाँ तक कि हूती ने एक जहाज़ को जब्त भी किया जो अभी तक हूती के कब्जे में है। हूती लगातार Israel और अमेरिका और अन्य पश्चिमी देशों के मालवाहक जहाज़ों और युद्धपोतों पर हमले कर रहा है। अब एक बार फिर से हूती ने लाल सागर में Israel और अमेरिका के यू एस एस मैसन डिस्ट्रॉयर पर सीधा हमला किया। इस हमले में हूती ने कई एंटीशिप मिसाइलों का इस्तेमाल किया है जो अमेरिकी युद्धपोत पर सीधे जा लगी हैं। इस हमले के अलावा हूती ने डेस्टिनी शिप पर भी एक हमला किया है जो Israel की तरफ जा रहा था। इसको लेकर हूती के प्रवक्ता याहा सारी का भी बयान आया है। सारी का कहना है कि पहले तो डेस्टिनी जहाज ने उसे चकमा देने के लिए कहा कि वो Israel के बंदरगाह की तरफ नहीं जा रहा, लेकिन हकीकत में वो Israel के कब्जे वाले उम अल रशरश यानी एलत बंदरगाह पर बढ़ रहा था। हूती ने पहले तो इस जहाज़ पर निगरानी रखी और फिर कब्जे वाले फिलिस्तीनी बंदरगाह की तरफ जाने को लेकर चेतावनी भी दी गई और इसके बाद ही इस जहाज़ पर हमला किया गया।
البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية استهدفت المدمرة الأمريكية ميسون في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. فيما نفذت القوات البحرية والقوة الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة عملية مشتركة استهدفت سفينة ديستني في البحر الأحمر، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله.
आपको बता दें कि हूती ने लाल सागर में अमेरिका और Israel के खिलाफ चौथे चरण के हमलों की शुरुआत कर दी है। हूती ने इससे पहले कहा था कि उसका चौथा ऑपरेशन दो हिस्सों में चलेगा। पहले हिस्से में भूमध्य सागर में हमलों के दायरे को बढ़ाया जाएगा, जबकि दूसरे हिस्से में अगर Israel रफा पर हमला करता है तो इसे एक्टिवेट किया जाएगा। हूती का कहना है कि हमले के दूसरे हिस्से में फिलिस्तीन के किसी भी बंदरगाह पर लंगर डालने वाले किसी भी जहाज़ को बख्शा नहीं जाएगा और इस इलाके में हूती की रेंज में आने वाले सभी जहाज़ों पर हमला किया जाएगा। हालांकि ये हमले कैसे होंगे इसको लेकर हूती ने अभी तक कोई जानकारी साझा नहीं की है। हूती ने ये जरूर कहा है कि अगर अमेरिका यमन के खिलाफ जमीनी हमला करता है तो यमन के लोगों ने खुद को तैयार कर लिया है और अगर फिलिस्तीन में लड़ने के लिए रास्ता खोला जाता है तो यमन के लोग इससे पीछे नहीं हटेंगे। हूती ने पांचवें और छठे चरण के हमलों के लिए भी खुद को तैयार कर लिया है। बड़ी बात यह है कि हूती का कहना है कि Israel जब तक गाजा के भीतर हमले रोकता नहीं है तब तक वो Israel और अमेरिकी जहाज़ों पर हमले जारी रखेगा। और अब अफ्रीका वाले route Cape of Good Hope पर भी हूती Israel और अमेरिकी जहाज़ों पर हमले करेगा। हूती का कहना है कि जहां जहां तक उसके लिए संभव होगा वो वहां वहां तक Israel अमेरिका से जुड़े जहाज़ों पर हमले करेगा।